नमस्कार अरुणाचल के सभी मेरे प्यारे भाई और बहनों, मैं आज इस प्रेस ब्रीफिंग के द्वारा से मैं आप सभी अरुणाचल के वासियों को एक चीज़ के बारे में अवगत कराना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं तकम सोनिया जी जो है अरुण भूमि का चीफ इन एडिटर है, उसको मैं धन्यवाद देना चाहूँगा, जिन्होंने मुझे आज यहाँ आकर के हम सभी जनता के सामने जो है अपना पक्ष को रखने का मौका दिया। सबसे पहले मैं आज जो बताने जा रहा हूँ वो हमारा जो अरुणाचल के सभी जो ट्राइबल वासी है उनके लिए बहुत ही ज़रूरी सूचना है, जो कि हम सब मिल करके जो है इसको आगे भी बनाए रखना है। जैसे कि आपको पता होगा, अरुणाचल में जो है अभी काफ़ी जगह पे जो है N H I D C L का जो है नेशनल हाईवे का कटिंग चल रहा है, जो कि हम सब चाहते हैं कि सभी अरुणाचल के जो कोने कोने में जो है सड़क पहुँचे, बिजली पहुँचे, पानी पहुँचे, हम ये सभी चाहते हैं। लेकिन ये जो डेवलपमेंट वर्क्स के साथ साथ हम ये भी चाहते हैं कि वहाँ का जो लोकल पॉपुलेस का जो ग्रीवेंसेस है उसको भी अनदेखा ना किया जाए, उनको भी रिस्पेक्ट दिया जाए। और जो हमारा ENVIRONMENT है सबसे बहुत महत्वपूर्ण है आज के दिनों में ENVIRONMENT. किसी भी चीज़ को लेकर के आप आइए, लास्ट में आपको जो है ENVIRONMENT में आ कर के ही रुक जाता है, क्योंकि हम ENVIRONMENT के कारण से ही हम लोग आज जो पर्यावरण बोलते हैं, जो उसके कारण से हम लोग आज जीवित हैं, हम उसी के कारण से जी रहे हैं और उसी के कारण से हमने आगे भी बढ़ना है। तो हमने देखा है कि काफ़ी जगह पे जो है N H I D C L का जो अंदर में काम करने वाले जो ई पी सी कॉन्ट्रैक्टर्स है, उन्होंने सही तरीक़ा से रोड को कटिंग नहीं किया है और कटिंग करके जो है उन्होंने सही तरीक़ा से सही जगह पे जो है उसको मार्क डंपिंग नहीं किया है, जो कि ये बहुत बड़ा वायलेशंस है, जो कि उन्होंने एग्रीमेंट के समय भी जो M O R T H है, जो ministry of road transport and highway है, उसके साथ भी एग्रीमेंट में क्लियरली लिखा हुआ है। और जो आपका जो फॉरेस्ट क्लियरेंस लेते हैं उसमें भी क्लियरली मेंशन लिखा गया है कि हम जो है फॉरेस्ट जो कंजर्वेशन एक्ट 1980 है उसको पालन करेंगे। लेकिन जब हम वहाँ जा कर के देखते हैं तो आ, कोई भी जो एजेंसी है उस फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है उसका पालन नहीं करते हैं और वो लोग क्या करते हैं, ऊपर से जो अर्थ कटिंग करते हैं उसको जो है नीचे नदी होते हैं, क्योंकि पहाड़ी इलाका में क्या होता है, नीचे की तरफ जो है वो पहाड़ी के जो नीचे किनारा है उसमें जो है आपका नदी या नाले होते हैं, वहाँ जो बहा दिया जाता है। जिसके तहत जो है मैंने दिबांग वैली डिस्ट्रिक्ट अनिनी के होने के नाते मैंने 2008 अगस्त को मैं सॉरी अगस्त 2021 को मैंने केस फाइल किया था एनजीटी के तहत, जो कि वहाँ का जो लोकल एन है, वहाँ का जो स्टूडेंट यूनियंस है, वहाँ का जो अदर जो एजेंसीज है, उन लोगों को करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने आज तक नहीं किया। तो मैंने अपना पर्सनली इंटरेस्ट लेते हुए उसको मैंने एनजीटी में मूव किया। तो वहाँ जा कर के मैंने केस फ़ाइल करने के बाद जो है वहाँ उनको जो अथॉरिटी है उसको भी रिस्पोंडेंट बनाया गया है, जिसमें कि N H I D C L है, स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, डिप्टी कमिश्नर अनिनी है, डी एफ ओ अनिनी है, सी सी एफ है, पी सी सी एफ है, M O R T H है, N H I D C L है। तो उनको जब वहाँ एन जी टी कोलकाता से जब उनको नोटिस दिया गया तो उन्होंने जो एजेंसीज है, ख़ास करके इसमें जो है जब रोड का कटिंग चलता है तो इसमें सबसे बड़ा रोल होता है आपका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का। लेकिन हमारा अरुणाचल में क्या है कि कोई भी प्रोजेक्ट चलता है तो वो जो एजेंसीज चेक एंड बैलेंस करना चाहिए वो नहीं करते हैं, वो उसको कंप्लेंट देने के बाद भी चेक नहीं करते हैं और बैठे रहते हैं, जिसके कारण से जो है वायलेशन जो है कॉन्ट्रैक्टर्स हमेशा करते रहते हैं और जिसके कारण से जो है हमारा जो इंटायर अरुणाचल में जो है पूरी तरह से जो है जितना भी N H I D S L का काम चला है, एक भी जगह पे जो है मार्क डंपिंग का जो जहाँ में डेजिग्नेटेड मार्क डंपिंग है वहाँ जो है मार्क को ले जा कर के डंप नहीं किया गया है। जहाँ भी देखोगे आप मार्क को जो है आपका फोकलैंड से या जेसीबी से ऊपर से जो है कटिंग करके डायरेक्ट नीचे रोल रोल डाउन करते हुए नज़र मिलेगा और जिसका जो है आपको बहुत जगह पे जो है फोटोग्राफ्स मिल जाएंगे, वीडियोस मिल जाएंगे। और इसी के चलते मैंने N H three one three जो कि रोइंग टू अनिनी का जो हाईवे है उसको लेकर के मैंने एनजीटी में केस फाइल करने के बाद स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने वहाँ जा कर के इंस्पेक्शन किया और इंस्पेक्शन करने के बाद पाया कि N H I D C L ने सही में वाकई में वहाँ जो है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट का मेंटेन नहीं करते हुए मार्क डंपिंग ग्राउंड का जो है मेंटेन नहीं करते उन्होंने क्या किया है कि मार्क को जितना भी कटिंग किया गया है वो उसको नदी के तरफ बहा दिया है और जिसके कारण से जो है नदी में जो है पोल्यूशन नदी का नदी में जो है पोल्यूशन उन्होंने क्रिएट किया है, जिसके चलते उन्होंने कैलकुलेट करके जो है three crore twenty eight lakhs के आसपास फ़ाइन इम्पोज किया था, जिसको उन्होंने कोर्ट में जो है चैलेंज किया था कि ये जो है N H I D S L के ऊपर नहीं लगना चाहिए बोल करके बताया था, लेकिन कोर्ट ने जो है नहीं माना और उसको जो है समय के अंदर जो है जमा करने के लिए बताया। तो उन्होंने इसी साल जो है जुलाई महीने में जो है उसको जो है जमा किया है, जो स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के जो अकाउंट है उसमें जमा किया है three crore twenty eight lakhs जो जमा किया है। और जो मेरा कोर्ट का जजमेंट जो है 20 जुलाई 2022 को जो है कंप्लीट हुआ है, जिसमें कि क्लियरली लिखा गया है कि फ्यूचर में जो है, जो ऐसे एजेंसीज है, वो जो है ऐसे काम के ऊपर में जो है कंट्रोल रखना चाहिए, जो है चेक एंड बैलेंस होना चाहिए, बोल करके बताया है। तो मैं सभी अरुणाचल के जनता से गुजारिश करता हूँ कि अगर किसी के इलाके में भी अगर इसी प्रकार का कोई वायलेशंस है तो वो हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं और मेरे साथ में कांटेक्ट करके जो है हम एनजीटी के तरफ़ जा करके इस केस केस फ़ाइल करके जो है ऐसे जो समस्या है उसको आगे बढ़ने से रोका जा सकता है। नहीं तो ये जो ENVIRONMENT का जो वायलेशंस है, जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 का जो हवाला दे करके ये लोग कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, उसको जो है सही तरीक़ा से मेंटेन नहीं करते, उसको हमें कोर्ट के द्वारा पालन करवाने के लिए ऐसे काम करने वाले को सही तरीक़ा से न्यायालय के तरफ़ ले जा कर के ही इनको सही तरीक़ा से रुकाया जा सकता है। तो मैं सभी से अनुरोध करता हूँ कि ऐसे अगर किसी के इलाके में हो रहा है तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और मैं आपको जिस एडवोकेट को लेकर के आप जाना चाहते हैं, मैं उस एडवोकेट को बात कराऊँगा और आप इस केस को जो है आप आगे परसू कर सकते हैं। नमस्कार।